नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर राधिका बाजबी, Infertility Specialist, Apollo Medics Super Specialty Hospital लखना हूँ आज हम बात करेंगे कि IVF प्रक्रिया कैसे की जाती है, यह प्रक्रिया क्या होती है पर उसे पहले यह जान लें कि Natural Conception में और एक IVF Conception में क्या फर्क होता है Natural Conception में जो Fertilization Process होती है या जो Embryo बनने की प्रक्रिया होती है वो महिला के शरीर के अंदर उसके फलोपियन ट्यूब में होती है यदि किसी गरबड़ी के वज़े से या किसी कारणवश यह प्रक्रिया शरीर के अंदर नहीं हो पा रही है तो उस थिती में महिला से एग्स लेके, हस्बन से स्पर्म लेके, शरीर के बाहर लाब में Fertilization प्रक्रिया या Embryo बनाने की प्रक्रिया की जाती है इस प्रॉसेस को हम IVF या In-Vitro Fertilization या Text-Tube Baby प्रक्रिया कहते हैं एक IVF प्रक्रिया में लिए दो स्टेप्स में की जाती है पहला होता है ओवम पिकप या Egg Retrieval Process दूसरा होता है Embryo Transfer Process किसी भी दंपत्ती की शुरुवाती जाचों के बाद यदि उनको IVF प्रॉसेस के लिए जाना होता है तो उनके डॉक्टर, फीमेल पार्टनर को उनके साइकल के सेकेंड या थर्ड डे क्लिनिक पे बुलाते हैं उस दिन उनका बेस लाइन ट्रांस वजाइनल अल्ट्रसाउंड किया जाता है ये सामाने होती है तो उनको एक प्रॉसेस किया जाता है जिसको कंट्रोल ओवेडियन स्टिमिलेशन कहते हैं जिसमें उनको हर्मोन्स के इंजेक्शन दिया जाता है ये हर्मोन्स के इंजेक्शन की प्रक्रिया दस से बारा दिन की होती है और जब एक्सिमम नंबर ओफ एक मेच्वर साइस पे पहुंच जाते हैं तब उनका ओवर्म पिकप प्लान किया जाता है पहले ट्रिगर दिया जाता है और उसके 36 आवस के बाद ओप्यूप प्लान करते हैं ये प्रक्रिया बेहुशी में की जाती है महिला को किसी प्रकार का पेन या दर्ड नहीं होता है जिस दिन ओवर्म पिक अप होता है उस दिन ही हजबन से स्परम्स लेके महिला से एक्ज लिये हैं उनको मिलाके हम एंब्रियोज बनाते हैं आई विएफ या इकसी प्रक्रिया के दुआदा उसके बाद इन embryos को विशेश incubators में culture किया जाता है तीसरे से पांचवे दिन तक अब इस step के बाद फिर नेक्स step स्टार्ट होता है जिसको हम बोलते हैं embryo transfer की प्रक्रिया embryo transfer प्रक्रिया 5-10 मिनट की होती है इसमें कोई भी होशी की जरुवत नहीं होती है इसमें पेशिंट के embryos को एक catheter में load करके ultrasound की guidance में uterus के अंदर रखा जाता है इसको embryo transfer process कहते हैं प्रक्रिया के एक से दो घंटे बाद पेशिंट को घर बेच देते हैं डॉक्टर उनको कुछ medicines prescribe करते हैं जो पेशिंट को बाद दो हफते तक नियमित लेना होता है दो हफते के बाद एक blood test किया जाता है जिसे beta HCG बोलते हैं और उसकी value यदि 50 से उपर है तो pregnancy test positive माना जाता है तो यह एक IVF cycle complete होती है अमूमन इस cycle को complete होने में एक से दो महीने लगते हैं सामाने तहा किसी भी स्तिती में admission की जरूवत नहीं पड़ती है यह एक बहुती सुरक्षित प्रक्रिया है और आजकल advanced technique के प्रयोग होने के वज़े से IVF के success दर बहुत बहतर मिलते हैं यदि आपको infertility related कोई समस्या है कोई query है तो आप Apollo Medics Hospital के infertility और IVF unit में संपर्क कर सकते हैं धन्यवाद